नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है सिंटू टेक्निकल। और आज मैं इस वीडियो में एक ac का मोटर वाइंडिंग करने वाला हूं, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें। सबसे पहले आप देख रहे हैं इसका मैंने कॉइल कटिंग कर ली है। इसका जो रनिंग कॉइल था वो कॉपर से था और स्टार्टिंग जो है aluminium से था, लेकिन मैं इसको टोटल aluminium से ही winding करूँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसका बेसिक डाटा भी समझ लेते हैं। इसका RPM है 930 और टोटल स्लॉट है 36 और कोर है एक इंच एक सूत और इनर डाई है तीन इंच एक सूत और आउटर डाई है पाँच इंच चार सूत। तो चलिए winding स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने इसका रनिंग का कॉइल बना लिया है। टोटल छः कॉइल रनिंग का होगा और छः कॉइल स्टार्टिंग का। 930 RPM जो होता है उसमें छः कॉइल रनिंग और छः कॉइल स्टार्टिंग का बन बनाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, इसको एक से चार पे और एक से छः पे winding करना है। एक से चार पे एक लेयर और एक से छः पे दो लेयर, और बीच में दो स्लॉट आपको छोड़ना है एक से चार पे winding करने के लिए। तो दोस्तों आप देख रहे हैं एक से चार पे winding हो चुका है और एक से छः पर जो है winding हो रहा है। एक लेयर winding हो चुका है और ये दूस, दूसरा जो लेयर है उसी पे डाल देना है। तो दोस्तों आप देख लीजिए बिल्कुल कॉइल जो है winding हो चुका है और इसका कॉइल का साइज भी बहुत ही अच्छा बना है, बड़ा भी नहीं बना है और ना ही छोटा हुआ है। तो सेम इसी तरह से आपको टोटल जो कॉइल है दोस्तों, छः कॉइल जो होता है इसका रनिंग का टोटल इसी तरह से winding कर लेना है। तो चलिए सबसे पहले इसका मैं डाटा भी आपको बता दूं ताकि वीडियो लंबा भी ना हो और डाटा भी आपको पता चले। तो इसका जो रनिंग का जो डाटा है वो एक से चार पे एक लेयर और एक से छः पे दो लेयर, और इसका टर्न होगा 110 और स्टैंडर्ड वायर गेज 28 नंबर aluminium और कॉइल का तो जो टोटल लेंथ होगा वो 21 इंच होगा। तो दोस्तों आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं आप इसको आप लिख भी सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि जैसा कि एक इंच एक सूत का है, अगर ये स्टेटर जो है एक इंच दो सूत और एक इंच चार सूत या एक इंच छः सूत का रहेगा तो उसका डाटा अलग होगा। सबका डाटा एक जैसा नहीं हो सकता है दोस्तों। जैसा मतलब आपका सूत के हिसाब से किसी भी मोटर का डाटा होता है।
अगर ये छः सूत का रहे, एक इंच सात सूत का रहे, तो सबका डाटा अलग अलग हो, होगा दोस्तों। तो इसीलिए जो है ये एक इंच एक सूत का डाटा है, तो कभी भी ये डाटा का प्रयोग करें तो एक इंच एक सूत में ही करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को थोड़ा स्किप करते हैं क्योंकि वीडियो हो चुका है लंबा। तो इसका जो भी कॉइल, जो छः कॉइल जो होता है, जो भी अगर आपको winding करना है तो वही एक से चार और एक से छः पे winding होगा, सेम ही winding होगा, बिल्कुल ही अलग नहीं होगा। तो इसीलिए अगर सभी को मैं winding करके दिखाता तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता, और मैं चाहता हूँ कि वीडियो लंबा ना हो और आपको समझ में भी आए। और किसी तरह का अगर कुछ छूट जाए या कुछ बताना भूल जाऊँ दोस्तों तो कमेंट ज़रूर करें, या कुछ पूछना है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं दोस्तों मेरा ये छः कॉइल रनिंग का कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए इसमें थोड़ा मास्किंग टेप भी लगा लेते हैं ताकि स्टार्टिंग winding करने से दिक्कत ना हो। स्टार्टिंग winding जो होता है, रनिंग स्टार्टिंग आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए जो है मास्किंग टेप बीच में लगा लेना ज़रूरी है रनिंग स्टार्टिंग के बीच में। तो चलिए दोस्तों इसका स्टार्टिंग का जो डाटा होगा वो भी मैं बताऊंगा और स्टार्टिंग को किस तरह से winding करना है। तो इसमें भी जो है आपको मैंने बताया था छः coil रनिंग छः coil स्टार्टिंग का। तो स्टार्टिंग का जो है ये छः coil है और चलिए इसको winding स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्टार्टिंग को भी आपको एक से चार और एक से छः पे winding करना है। आप देख रहे हैं एक से चार पे winding हो चुका है।
तो चलिए दोस्तों, ये मेरा स्टार्टिंग का coil भी winding हो चुका है। तो सेम इसी तरह सब स्टार्टिंग coil को winding करना है। तो चलिए इसका भी data समझ लेते हैं कि स्टार्टिंग का जो data है वो क्या है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा है स्टार्टिंग का जो है एक से चार पे एक लेयर और एक से छः पे दो लेयर winding किए हैं और इसमें भी जो है 110 टर्न देना है और इसका भी स्टैंडर्ड वायर गेज 28 नंबर aluminium रहेगा और टोटल coil 21 इंच रहेगा पूरा राउंडिंग में। और इसमें कैपेसिटर दोस्तों छः एम एफ डी का लगाना है। और जो दोस्तों इसका जो रनिंग और स्टार्टिंग का जो coil का वज़न होगा, वेट होगा, वो लगभग ढाई सौ ग्राम के आसपास होगा, aluminium ढाई सौ ग्राम। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप और भी तरह का winding देखना चाहते हैं तो आप sintutechnical चैनल जो है सर्च करके यूट्यूब पर आप देख सकते हैं। मैं कूलर का, ac का, चिमनी का MOTOR, हर तरह का MOTOR का winding करते रहता हूं दोस्तों और यूट्यूब पर अपलोड करते रहता हूं। तो आप वहां पर जाके मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और मैं सही सही data बताने का कोशिश करता हूं दोस्तों, और किस तरह से जल्दी बने ये भी मैं बताने का कोशिश करता हूं। तो चलिए दोस्तों, ये मेरा स्टार्टिंग का coil कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ भी वीडियो थोड़ा स्किप करते हैं और सेम मैंने इसी तरह से सभी coil को winding किया है। जो चार coil आप देख रहे हैं winding हो चुका है और ये दो coil जो है बाकी है अभी। तो इस दोनों को भी उसी तरह से winding करना है, एक से चार और एक से छः पर। अगर टोटल coil अगर winding करके दिखाऊंगा दोस्तों तो वीडियो कम से कम आधा घंटा से ऊपर का बन जाएगा और मैं नहीं चाहता हूं कि वीडियो लंबा बनाऊं। और दोस्तों आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं, वीडियो को छोड़ देते हैं। वीडियो को मैं खुद ही छोड़कर बनाता हूं, तो वीडियो को पूरा देखें। अगर समझना है, सीखना है तो वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों मेरा winding जो है कंप्लीट होने वाला है। कंप्लीट होने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल sintutechnical को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं कोई भी वीडियो बनाऊं तो आप उसको देख सकें। तो चलिए दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा winding जो है कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही अच्छा जो है इसका winding हुआ है। coil का साइज़ भी बहुत ही अच्छा बना है।
तो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं मैंने इसका फिनिशिंग कर लिया है और बहुत ही अच्छा इसका जो है फिनिशिंग हुआ है। अगर पूरा वीडियो बनाता तो दोस्तों बहुत लंबा हो जाता वीडियो। तो यहाँ समझ लेते हैं, दो मैंने रनिंग का वायर निकाला है और दो ये उजला वाला स्टार्टिंग का वायर निकाला है। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक बार फिर से कहता हूँ कि वीडियो को कर लीजिए लाइक और हमारे चैनल पर नए हैं तो कर लीजिए सब्सक्राइब। और किसी भी तरह का ac का और भी MOTOR देखना चाहते हैं तो अभी एक इंड स्क्रीन पर जो वीडियो आप देख रहे हैं वहाँ पर जाके देख सकते हैं। तो चलिए, आपने यहाँ तक मेरा वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।